नमस्कार आदाब, न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। पेगासस जासूसी कांड, तीन प्रेस संगठनों ने पत्रकारों और अन्य पर निगरानी की निंदा की। संसद मानसून सत्र दूसरे दिन भी विपक्ष ने सरकार को घेरा, लोकसभा 22 जुलाई तक स्थगित। तीसरी खबर है एमपी से, आंकड़ों में खुलासा, BJP के उनतालीस प्रतिशत, कांग्रेस के चौंतीस प्रतिशत विधायकों के तीन से ज़्यादा बच्चे। वन संरक्षण कानून के संशोधन मसौदा तैयार करने का ठेका कॉरपोरेट को, किसान सभा ने जताया विरोध। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में चार महीने बाद सबसे कम यानी तीस हजार नए मामले दर्ज किए गए। दुनिया भर के विभिन्न मीडिया संगठनों द्वारा रविवार 18 जुलाई को जारी की गई एक जांच रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इजरायली स्पाईवेयर पेगासस का इस्तेमाल करके दुनिया भर की सरकारों द्वारा प्रतिद्वंदी नेताओं, मानवाधिकार कार्यकर्ताओं और पत्रकारों की जासूसी की गई थी। पेगासस द्वारा हुई इस जासूसी की इस सूची में अब भारत में पक्ष और विपक्ष दोनों के मंत्रियों और साथ ही कई पत्रकारों और मीडिया संगठनों के नाम भी सामने आ रहे हैं। इस पर भारतीय जनता पार्टी सरकार की चौतरफा निंदा हो रही है और इसी बीच देश के तीन बड़े मीडिया संगठनों ने एक बयान जारी कर इस निगरानी की निंदा की है। Press club of India, Mumbai press club और इंडियन विमेंस प्रेस कॉर्प्स ने बयान जारी कर इसकी निंदा की है और कहा है कि सरकार को अपनी पारदर्शिता साबित करनी चाहिए और सब कुछ साफ करना चाहिए। इस मामले में लगातार नए खुलासे हो रहे हैं और जिन लोगों की जासूसी की गई उस सूची में, उस सूची में नाम बढ़ते जा रहे हैं। The wire के हालिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि जुलाई 2019 में कर्नाटका की सरकार गिरने में भी इस जासूसी कांड का हाथ हो सकता है। The wire को मिले सबूतों के अनुसार 2019 में जी परमेश्वरा के अलावा मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी और पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धरमैया के पर्सनल सेक्रेटरी के फ़ोन नंबर इस लिस्ट में शामिल हैं। न्यूज़ क्लिक आपको इससे जुड़ी सभी अपडेट्स देता रहेगा। फिलहाल आइए सुनते हैं इस पूरे मसले पर वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह का क्या कहना है।
जिस समय हम आपसे बात कर रहे हैं उस समय देश की संसद चल रही है। देश की संसद में प्रधानमंत्री Narendra Modi, गृह मंत्री अमित शाह और उनके मंत्री हमें यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो कुछ भी सामने आ रहा है, ये जो अंतर्राष्ट्रीय खुलासा है, जो अपनी तरह का सबसे बड़ा खुलासा है, जिसमें तकरीबन 11 देशों की जो सरकारें हैं, किस तरह से वो अपने नागरिकों या बाहर के लोगों पर निगरानी करती हैं, उन पर जासूसी करती हैं। यह सामने प्रमाण के साथ आया है। इसे कहते हैं पेगासस खुलासा। यह जो सॉफ्टवेयर है यह अपने आप में बहुत खतरनाक है। थोड़ा संक्षेप में, हालांकि आप तक जानकारी पहुंची होगी, बस यह जान लीजिए कि यह जो फोन है, जो मेरे हाथ में है, जो आपके पास है, बच्चों के हाथ में है, किसी के पास है, उसे अगर सरकार चाहे इस सॉफ्टवेयर पे उसको, उसका नंबर डाल दिया जाए तो हमारे आपके जाने बिना हमारे घर की बातें, हमारी बातें, हम आप जहां बैठे हैं, हमारी जानकारी के बिना हमारे वीडियोस, ऑडियो सब कुछ रडार पर चला जाएगा, वो कहीं और लोग देखेंगे और हमारी जो निजता है, हमारी जो ज़िंदगी है, वह पूरी की पूरी तरह से बेपर्दा हो जाएगी। यह सब कुछ चल रहा बहुत लंबे समय से भारत में। भारत उसका एक हिस्सा है। जो खुलासा हुआ है उसमें भारत की भी जानकारी सामने आई है। और हमें देश के गृह मंत्री संसद में यह समझाने की कोशिश करते हैं कि हमें क्रोनोलॉजी समझनी चाहिए, और संसद अंदर से ये लोग कहते हैं, सरकार यह कहती है, और बाहर एक भीड़ खड़ी हुई है, वह भी हमें बताने की कोशिश कर रही है कि यह इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी, अंतर्राष्ट्रीय साजिश का हिस्सा है। हम इस कार्यक्रम के जरिए बहुत दो टूक शब्दों में यह कहना चाहते हैं, जासूसी हुई है। जासूसी सिर्फ आम भारतीय नागरिक की नहीं, मोदी सरकार में जो मंत्री हैं उनकी भी हुई है, जो इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं उनकी भी हुई है, तमाम लोगों की रही है, पत्रकारों की तो बड़े पैमाने पर हुई हुई है। सवाल सीधा सा ये है मोदी जी से और गृह मंत्री अमित शाह जी से कि अगर यह जासूसी आपने नहीं करवाई तो सबसे पहला काम देश की संसद और आपका यह होना चाहिए कि वह तुरंत यह पता लगाए, जांच बैठाए कि यह जासूसी किसने की है। क्योंकि आपके राज में अगर आलम यह हो गया है कि विदेशी सॉफ्टवेयर के जरिए, विदेशी कंपनियां, विदेशी सॉफ्टवेयर, विदेशी पूरी की पूरी तकनीक के जरिए अगर भारतीय नागरिकों की सारी की सारी जानकारी हासिल की जा रही है, उनकी जासूसी की जा रही है, तो यह आप पर सबसे बड़ा आरोप है कि आप पूरी तरह से विफल रहे और आप नहीं बता पाए अभी तक कि यह सब क्या चल रहा है, आखिर गड़बड़ घोटाला कहाँ है। क्योंकि ये जो इजरायली कंपनी है यह तो खुलेआम कहती है कि हम ये जो सॉफ्टवेयर है, यह जो जानकारी है, हमारे आपके मोबाइल पे झांकने की जो पूरी की पूरी तकनीक है, यह हम सिर्फ देश की सरकारों को बेचते हैं, हम निजी लोगों को नहीं बेचते हैं।
फिर अगर भारतीयों की जासूसी हुई है तो या तो यह कंपनी झूठ बोल रही है या सरकार आपके यहाँ कुछ गड़बड़ घोटाला है। देश की जनता निश्चित तौर पे जानना चाहती है। जो एक बहुत मशहूर फ्रेज बन गया है, nation wants to know. Seriously देश की जनता को यह पता होना ज़रूरी है कि हमारी जासूसी आपके इशारे पर हो रही है या आपके विदेशी मित्रों के इशारे पर हो रही है। आखिर कौन कर रहा है हमारी, आपकी, आपके मंत्रियों की जासूसी?
संसद में मानसून सत्र के दूसरे दिन पेगासस जासूसी केस पर दोनों सदनों में काफ़ी हंगामा हुआ। इसके बाद लोकसभा 22 जुलाई तक स्थगित कर दी गई। सदन की कार्रवाई शुरू होने से पहले भाजपा संसदीय दल की मीटिंग हुई। मीटिंग में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने पार्टी नेताओं से कहा कि सत्य को बार-बार जनता तक पहुंचाइए, सरकार के काम के बारे में बताइए। कांग्रेस सब जगह खत्म हो रही है, लेकिन उन्हें अभी भी अपने बजाय हमारी चिंता है। इसके बाद राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जिस तरह सरकार ने बिना तैयारी नोटबंदी की थी, वैसे ही कोरोना महामारी के समय लॉकडाउन लगाते वक्त भी तैयारी नहीं की गई थी। पहले दिन कोरोना मैनेजमेंट, किसान आंदोलन, डीजल पेट्रोल की बढ़ती कीमतों और राफेल विमान मामले को लेकर विपक्ष ने सरकार को घेरा था। अभी सरकार संभल थी, इससे पहले ही इजरायली स्पाईवेयर पेगासस फोन जासूसी के मामले में जमकर हंगामा हुआ। जब से उत्तर प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण बिल पेश हुआ है, मध्य प्रदेश में भी उसी तर्ज पे एक जनसंख्या नियंत्रण बिल लाने की मांग BJP के सदस्य कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश जनसंख्या विधेयक 2021 के प्रस्तावित प्रावधानों के अनुसार दो से अधिक बच्चों वाले व्यक्ति को स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने, सरकारी नौकरी पाने, सरकारी सेवा में पहले से रहने पर पदोन्नति पाने और सरकार की कल्याणकारी योजनाओं के लाभ प्राप्त करने से रोक दिया जाएगा। विडंबना यह है कि मध्य प्रदेश में 227 मौजूदा विधायकों में से भाजपा के उनतालीस प्रतिशत से अधिक विधायक, जिनमें से 13 मंत्री शामिल हैं, साथ ही चौंतीस दशमलव आठ प्रतिशत कांग्रेस विधायक इसके शिकार हो सकते हैं क्योंकि उन, उनके तीन और उससे अधिक बच्चे हैं। सत्तारूढ़ भाजपा के पास 125 मौजूदा विधायक हैं, जबकि कांग्रेस के पास पचानवे और सात अन्य विधायक बहुजन समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी और चार निर्दलीय हैं। मध्य प्रदेश में कांग्रेस सरकार ने लगभग दो दशक पहले सरकारी नौकरियों और पंचायती राज चुनावों में दो चाइल्ड पॉलिसी को अपनाया था।
राज्य ने मध्य प्रदेश सिविल सेवा नियम 1961 में संशोधन किया था। मध्य प्रदेश सरकार ने सामान्य प्रशासनिक विभाग द्वारा जारी आदेश के अनुसार दिनांक 10 मार्च 2000 को कहा था कि कोई भी उम्मीदवार किसी सेवा में नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होगा या पद जिनके दो से अधिक जीवित बच्चे हैं, जिनमें से एक का जन्म 26 जनवरी 2001 को या उसके बाद हुआ है। उच्च न्यायालय ने 17 मई 2002 के अपने फैसले में एमपी पंचायती राज और ग्राम स्वराज अधिनियम 1973 के प्रावधान पर रोक लगा दी और अंत में भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार के सरकार ने 2005 में प्रावधानों को वापस ले लिया। छत्तीसगढ़ किसान सभा ने केंद्र की मोदी सरकार द्वारा भारतीय वन कानून 1927 में संशोधन मसौदा तैयार करने का ठेका कॉरपोरेट कंपनियों को देने के लिए रुचि की अभिव्यक्ति आमंत्रित कर, करने की तीखी आलोचना करते हुए इसका विरोध किया है तथा कहा है कि अब यह सरकार के उस निजीकरण की शुरुआत है जो कानून बनाने का काम भी कॉरपोरेट कंपनियों को सौंप रही है। मोदी सरकार के पर्यावरण, वन तथा जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने ये आमंत्रण 22 जून को जारी किया है और इसका मुख्य उद्देश्य वन व्यापार को सुगम बनाना है। एक बयान में छत्तीसगढ़ किसान सभा के अध्यक्ष संजय पुराते तथा महासचिव ऋषि गुप्ता ने कहा है कि वन और वन संपदा के उपयोग का मामला भारतीय संविधान की समवर्ती सूची का हिस्सा है और ये राज्य के अधिकार क्षेत्र का मामला है। राज्य की स्वीकृति के बिना केंद्र सरकार वन भूमि का अन्य प्रयोजनों के लिए उपयोग तक नहीं कर सकती। इसके लिए इसलिए राज्यों से सलाह मशवरा किए बिना इस विषय पर कोई भी कानून बनाना संघवाद के खिलाफ होगा। केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 20 जुलाई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में आज चार महीने बाद कोरोना के सबसे कम यानी तीस हज़ार तिरानवे नए मामले दर्ज किए गए हैं और 400 से भी कम यानी तीन सौ चौहत्तर मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित पैंतालीस हज़ार दो सौ चौवन मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में पंद्रह हज़ार पाँच सौ पैंतीस मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ ग्यारह लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ बाईस हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख चौदह हज़ार चार सौ बयासी लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव तीन छः फीसदी यानी तीन करोड़ तीन लाख तिरपन हज़ार सात सौ दस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों में संख्या घटकर एक दशमलव तीस फीसदी यानी चार लाख छः हज़ार एक सौ तीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की इकतालीस करोड़ अठारह लाख छियालीस हज़ार चार सौ एक डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बावन लाख सड़सठ हज़ार तीन सौ नौ वैक्सीन की डोज पिछले चौबीस घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।